जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, अगर अष्टमी वाले दिन या नौमी वाले दिन आपको दिख जाए ये सात में से एक संकेत, तो आपके घर में नौ देवी आई है, मतलब आ चुकी हैं आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है इसी नवरात्रि में। अगर आप लोगों को सपने के माध्यम में ये सात संकेत देखने को मिल रहे हैं, अगर पूरे सात संकेत भी आपको नहीं दिखे हैं इस पूरे नवरात्रि में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, अगर इन सात संकेतों में से आपको एक भी संकेत सपने के माध्यम में दिखाई दिया है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। एक संकेत दिखते ही आपके घर में नौ देवियाँ आई हुई हैं और स्वयं नौ देवियों का वास आपके घर में हो रहा है, तभी आपको सपने के माध्यम में माता नौ देवियाँ ये संकेत दे रही हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भक्तों, आज आप सभी को पता है नवरात्रि का सातवां दिन है और मेरी तरफ से आप सभी भक्तों को नवरात्रों की ढेर सारी शुभकामनाएं। माँ भगवती, माँ काली दुर्गा आप सभी का कल्याण करें, खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार। तो मैं जो आपको इस वीडियो के माध्यम से अष्टमी वाले दिन या नवमी वाले दिन जो कार्य बताने जा रही हूँ, जो संकेत बता रही हूँ, अगर आपको नवरात्रि के पहले दिन से लेकर नवमी तक ये सात संकेत दिखे हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। अगर सात भी पूरे नहीं दिखे, सात में से एक संकेत भी अगर आपको दिखाई दिया है नवरात्रि के पहले दिन से लेके नौमी तक, तो भाई आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है, नौ देवी आपके घर में आई हुई हैं अभी तक। तो चलिए मैं आप सभी भक्तों को सबसे पहले संकेत बता देती हूँ। आप वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, तभी आपकी समझ में आएगा, वरना आपकी समझ में जीरो परसेंट भी नहीं आने वाला है। पहला संकेत, सपने के माध्यम में आपको अन्य देवियों के मंदिर दिखाई दिए हैं, चाहे आपको अपने घर का मंदिर दिखा हो या फिर आपको बाहर का मंदिर दिखा हो, सिद्धपीठ स्थान, या आपको नॉर्मल आपके घर के आसपास जो भी मंदिर है वो दिखा हो, मतलब कैसा भी किसी भी तरीके का मंदिर सपने में दिखाई दिया है तो आपके घर में नौ देवियाँ आ चुकी हैं, तभी आपको ये संकेत दे रही हैं। दूसरा संकेत, सपने के माध्यम में आप लोगों को अन्य देवियों की अलग-अलग तरह की मूर्तियाँ दिखाई दे रही हैं और फोटो दिखाई दे रही है, तो समझ जाओ दोस्तों आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है, नौ देवी आपके घर में आई हुई है, तभी आपको ये संकेत दे रही हैं। तीसरा संकेत, नवरात्रि के समय अगर आपको दिया जोत जलती हुई दिखाई देती है, चाहे फ़ोटो के आगे, चाहे मूर्ति के आगे या सिंपल अकेली दिखाई दे, तो समझ जाना आपके घर में स्वयं नौ देवियों का वास है, नौ देवियों की कृपा आपके ऊपर हो रही है, तभी आपको ये संकेत नौ देवियाँ दे रही हैं। चौथा संकेत, सपने के माध्यम में अगर आपको आपके साथ कोई छोटी बच्ची, कन्या या कोई लड़की या कोई औरत या बूढ़ी औरत अपने साथ दिखाई देती है तो समझ जाओ भक्तों, आपके घर में स्वयं माँ नौ देवियों का वास हो चुका है इसी नवरात्र में, और नौ देवियाँ आपके साथ चौबीसों घंटे विराजमान रहती हैं, तभी आपको ये संकेत दिख रहे हैं। पांचवा संकेत, अगर आपको सपने के माध्यम में माता काली को भोग लगाती हुई कोई लड़की या कोई औरत या फिर आप खुद ही अपने आप सपने में दिख रहे हैं कि आप माता को भोग लगा रहे हैं, तो वही आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है और नौ देवियाँ आपके घर में आई हुई हैं, तभी आपको ये संकेत दिखा रही हैं। छठवां संकेत, अगर आपको सपने के माध्यम में माता काली का मंत्र जपते हुए कोई कन्या या कोई औरत या कोई बूढ़ी औरत या फिर कोई ऐसी चीज़ जो आपको दिख नहीं रही है लेकिन वो माँ काली के मंत्रों का जाप कर रही है, तो वो आपको इसलिए संकेत मिल रहे हैं कि आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है, नौ देवियाँ आपके घर में आई हुई हैं, तभी आपको ये संकेत देखने को मिल रहे हैं। अब लास्ट संकेत, सातवां संकेत, अगर आपको सपने के माध्यम में झटके लग रहे हैं नवरात्रि के पहले दिन से लेके नौवीं तक, और सपने में आपको शमशान घाट दिख रहा है, जलती हुई चिता दिख रही है और एक औरत दिख रही है या बच्ची दिख रही है या लड़की दिख रही है जो कि निर्वस्त्र है, सिर्फ गले में नरमुंडों की माला धारण कर रखी है, हाथों में उसके खून है, मुंह उसका पूरा खून से सना हुआ है। इस तरीके का दृश्य आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक दिखा है सपने के माध्यम में, तो भक्तों मैं आप सभी को बता दूं, आपके घर में नौ देवियां आई चुकी हैं, तभी आपको ये संकेत नौ देवी दे रही हैं, ताकि आपको पता चल पाए कि आपकी पूजा पाठ से अति ज़्यादा प्रसन्न होकर नौ देवियां आपके घर में पधार चुकी हैं। तो अगर आपको इन सात संकेतों में से एक भी दिखाई दे तो समझ जाओ आपके घर में नौ देवियों का वास हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामनाएं पूरी करें।